कि आज चेप्टर पढ़ रहे हैं टैंसेंज टैंसेंज आपको मालूमें कि हर क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो टैंस में हमारा कई तरह का होता है जैसे पहले है सिंपल प्रेजेंट प्रेजेंट हमारा जो अभी चल रहा है पास्ट मतलब जो बीच गया है सिंपल फ्यूचर जो आएगा तो सिंपल प्रेजेंट में आप फर्स्ट फॉर्म अफ दवर्ब उसमें एस और एस लगाते है सिंपूलर के साथ जैसे अगर आप लगाते हैं और आई गो ही गोज मतलब है जाता है यह जाता हूँ इसमें हमेशा सेकेंट फॉर्म आती है सिंपल फ्यूचर में विल या शेल आता है विल या शेल आता है प्लस फर्स्ट फॉर्म आती है जैसे अगर मैं जाऊंगा तो आई शेल को मैं जाऊंगा आई विल गो आपने देखा इस इतमें ही गोज आई गो यह प्रेजेंट है संपल यह पास्ट है ही वेंट आई वेंट आई विल गो यह आई शल गो यह क्या है सिंपल फ्यूचर है अब प्रेजेंट कॉंटिनुवस क्या होता है आर प्लस फॉस्वाम में आई एंजी लगता है जैसे एक्जामपल आर प्लेइंग फुटबॉल ऑन दा मैच बताती हूं उन्हें जा रहा है इसका मतलब क्या है रहा है रहे है रही है जिसके लास्ट में आ पास कंटिनुवस में लगता है वाज या वर प्लस वीवन मतलब फस्वाम प्लस आएंजी यसी का यस्टरडे दा चिल्रन वर प्लेंग कल बच्चे खेल रहे थे यही वाज प्लेइंग फ्यूचर कंटिनुवस में खेल रहा होगा तो आई विल बी प्लेइंग प्रजैंट प्रफक्ट है प्रफक्ट तो भी नहीं कर रहा हम अब इसमें कहा है यह वाला आर दी सेंटेंस इंस सिंपल प्रजैंट सिंपल प्रजैंट में एस यह एस लगा होगा प्रजैंट कंटिनुवस में इस आर या एम प्लस आएंजी वाला रहा होगा प्रजैंट प्रफक्ट प प्रेजन्ट कंटिनुऊस् time ए l세 सिंपल फ्राजेंट एसे अहाँ एस लगावा क्या होता है सिंपल फ्राइट यहले पर्फेक्ट हैं पर ते वहाला कॉनसा है फ्रेजेंट पर्फेंट अब टैन्स तो यह भी सिंपल प्रिजेंट है इस रनिंग आया है तो क्या है प्रेजेंट कॉंटिनुस पता है थना इंजी में क्या रहा है कॉंटिनुस में जैसे रहा है इस तरह से यह तो प्रेजेंट पर्फेक्ट अब यह तीन पहले आप फ्रट लेंगे कि क्या है यह और जो लिखें हाँ काम देंगे